दोस्तों, इस वाले Bluetooth स्पीकर पे चार्जिंग जैक डैमेज हो चुका है पूरी तरीके से, आपको मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, इसके प्रिंट भी टूट चुके हैं। अब इसे रिपेयर कैसे करें, बहुत ही सरल तरीका है, आपको इस वीडियो में कंप्लीट बता दूंगा। कुछ दिन पहले वैसे मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, वहाँ पर सिर्फ मैंने आपको हिंट दिया था, लेकिन आज फाइनली एक Bluetooth हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आया, तो उसका मैं वीडियो बना के आपको पूरा यहाँ पर बता दूंगा। चलिए इसको डिस्कनेक्ट करते हैं। ये बैटरी का है और ये स्पीकर्स का। और यहाँ पर जो चार्जिंग जैक डैमेज हुआ है, आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। हम अभी देखिए कितनी सरल तरीके से यहाँ पर एक, इसमें एक जुगाड़ करके इसको बनाएंगे। इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी प्रिंट साबुत नहीं बचा है। अब इसको रिपेयर कैसे करेंगे, इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक मैंने आपको दो तीन दिन पहले बताई थी। एक मार्केट में पोर्टेबल चार्जिंग जैक यहाँ पर इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा आपको, जिसकी कीमत मात्र 10 से 20 रुपया है। तो इस चार्जिंग जैक को आप लगाकर आप अपने Bluetooth को फिर से उसी तरीके से चला सकते हैं जैसे पहले चलता था। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसमें ये वाला चार्जिंग जैक लग जाएगा। और इसका फ़ायदा आपको बता दूं, ये कभी भी ख़राब नहीं होता है। ये टूट सकता है, इसको दोबारा हम किसी भी जुगाड़ से लगा लें तो टूट जाएगा, बट ये वाला नहीं टूटता है। तो इसको लगाना कैसे है, यहाँ पर एक खांच बना हुआ है, बिल्कुल वहीं पर आपने गोल तरीके से खांच बनाना है और इसके प्लस माइनस वहाँ पर अटैच कर लेने हैं। अगर प्रिंट टूट गए हों तो प्लस माइनस हम फाइंड कैसे करेंगे, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। वीडियो पूरा देखिए और वीडियो को आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी इससे नॉलेज मिल सके। एक छोटी सी शिकायत है आप लोगों से दोस्तों, वीडियो देखते हैं, सीखते हैं, बट आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। काफ़ी लोग हमारे चैनल पर पहले से वीडियो देखते हैं बट लाइक की आदत नहीं है उनकी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इतनी सरल भाषा में आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड करते हैं, तो आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। तो ये देखिएगा कितनी बुरी तरीके से यहाँ पर ये टूटा हुआ है। अब हम फाइंड कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से इसको फाइंड किया जाता है। अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो यहाँ पर सिर्फ इसमें दो ही पॉइंट का काम रहता है, प्लस और माइनस का। बीच में डाटा वाटा के पिन का कोई भी काम नहीं रहता है, क्योंकि इसमें डाटा का कोई भी सिस्टम नहीं होता है। तो प्लस और माइनस का जो पॉइंट है उसे फाइंड करने के लिए इन पॉइंट्स को, कटे हुए पॉइंट्स को बारीकी से देखना है आपने। सबसे लास्ट की जो पॉइंट है वो इस प्रिंट इस प्रिंट से कनेक्टेड है, इस प्रिंट से कनेक्ट है। तो ये जो प्रिंट जा रहा है हमारा इस डायोड पे जा रहा है, तो यानी कि ये हमारा प्लस का है, तो इस डायोड पे जा रहा है यानी कि ये प्लस का है। और ये वाला प्रिंट हमारा इसके यहाँ पर ग्राउंड वाले सेक्शन से कनेक्टेड है, तो इसका मतलब ये नेगेटिव है। तो यहाँ पर इस चार्जिंग जैक की जो दो वायर आप देख रहे हैं, इसमें ब्लैक वाली वायर को आपने नेगेटिव से कनेक्ट करना है, यानी कि ब्लैक वाली को आप वैसे भी नेगेटिव अगर नहीं भी ढूंढते हैं तो ब्लैक वाली को आप यहाँ पर यहाँ पर कहीं भी आपको ग्राउंड का पॉइंट मिलता है, बैटरी का ग्राउंड भी मिल रहा है तो ना वहाँ से भी आप कनेक्ट कर लो ब्लैक वाली को। और बची रेड वाली को, तो रेड वाली को आप यहाँ पर यहाँ पर ये जो प्रिंट जा रहा है ना, यहाँ पर कनेक्ट कर लो। आ, अब यहाँ पर यही पॉजिटिव है, कैसे पता करेंगे? तो यही पॉजिटिव है पता करने के लिए आप दो तीन तरीके हैं। चार्जिंग जैक की पोजीशन इस तरीके से रखेंगे, जैसे टूटा था बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए इस तरीके से रख लिया आपने, और यहाँ पर पिन इंसर्ट कीजिए और यहाँ पर आपको प्लस माइनस मिल जाएगा। कई तरीके हैं, वैसे तो जो मैंने आपको तरीका बताया वो बेहतर है, लेकिन आपको इस तरीके से फाइंड करना चाहते हो तो इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। ऐसे आप चार्जिंग जैक को इस तरीके से लगा लो और मल्टीमीटर से यहाँ पे चेक कर लो। अगर आपको हमारे चैनल पर कुछ नया सीखने के लिए मिलता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आपको फिर से कह रहा हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। तो मल्टीमीटर को इस तरीके से मैंने रख लिया है और अभी आप देखना यहाँ पर हमें पॉजिटिव मिलेगा। देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमें पॉजिटिव मिलेगा। ध्यान से मैं इसको लगाता भी हूँ, काफ़ी बारीक पॉइंट्स हैं, मल्टीमीटर पे भी आप ध्यान देते रहिएगा। तो ये देखिए हमें पाँच वोल्ट यहाँ पर मिल रहा है। अगर यहाँ पर हमें नेगेटिव मिलता, सॉरी, अगर यहाँ पर हम गलत प्रोब्स को इस तरीके से लगाते तो इसमें नेगेटिव में दिखाएगा। अभी देखना आप, मैं इसको गलत में लगाता हूँ तो नेगेटिव में दिखाएगा। देखिए नेगेटिव में दिखाएगा, नेगेटिव। आप ध्यान से देखिए, एक मिनट ब्लर हो रहा है थोड़ा सा स्क्रीन। हाँ आप देखिएगा वो आपको नेगेटिव में दिखाएगा। देखिए वोल्टेज नेगेटिव में दिखाने लगेगा। ये देखिए से एक सेकेंड, ये देखिए नेगेटिव में दिखाने लगता है वोल्टेज। सही से अटैच नहीं हो रहा, देखिए नेगेटिव में दिखाने लगता है। अगर आप सही अटैच करते हैं तो आपको ये पॉजिटिव में दिखाने लगता है। ये देखिए तो यहाँ पर ये जो पिन है ये कनेक्ट है हमारी इस पॉइंट के साथ, तो यहाँ पर ये जो है हमारी पॉजिटिव है। तो इस तरीके से भी आप फाइंड कर सकते हैं। मैं जो चीज़ सिखाता हूँ बहुत ही जेन्युइन तरीके से सिखाने की कोशिश करता हूँ ताकि आप लोगों को सॉल्यूशन के साथ साथ सीखने को भी मिले। अरे अगर कारीगर होंगे तो सीख के आपको नॉलेज होगा और आप और भी रिपेयर करके कुछ ना कुछ नया सीख के अपना कुछ ना कुछ अर्न कर सकते हैं। ये देखिए इसको आप इस तरीके से रखना है और यहाँ पर इसको इस तरीके से रखना है। अभी फिट नहीं करना है, बस आपको मैं बता रहा हूँ। इसकी इतना करने के बाद यहाँ पर देखिए काफ़ी स्पेस ऊपर बच रहा है जहाँ पे जैक लगता है उसके ऊपर। ये देखिए बस इतनी सी एरिया में आपने होल करना है और इसको घुसेड़ देना है। होल करना कैसे है, सोल्डरिंग आयरन को इस तरीके से रखिए और होल हो जाता है। बस हो गया काम अपना। और इसको फटाफट से आप इस तरीके से घुसेड़ लो फटाफट से, कभी क्योंकि अभी गर्म है ये तो फिट भी हो जाएगा सही से। अगर यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है तो थोड़ा सा और चौड़ा हम होल कर लेते हैं। यहाँ पर इस पीसीबी को मैंने फिट कर लिया है। यहाँ पर जैक प्रॉब्लम कर रहा था फिट करने में, ये अड़ रहा था ना बार बार, तो मैंने इसे निकाल लिया है। अब मैं इसे फिट करूँगा यहाँ से दोबारा। चलिए इसको अब फिट करते हैं। चलिए फिट करने से पहले मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन कैसे करने हैं मैं आपको बता देता हूँ टोटली। वही जो पहले मैंने आपको बताया था किस तरीके से करना है। इसमें जो रेड वाली वायर है उसको इस डायोड के यहाँ पर कनेक्ट करना है, क्योंकि ये जो प्लस का पॉइंट है इस डायोड के साथ कनेक्टेड है और इसका जो नेगेटिव है वो यहाँ पर आप कनेक्ट कर लीजिए। कहीं पे भी जहाँ पर आपको जीएनडी या फिर बैटरी का नेगेटिव मिल रहा है तो वहाँ पे आप कनेक्ट कर लेना है। बहुत ही सिंपल कनेक्शन है। मैं आपको सोल्डरिंग करके दिखाता हूँ। चलिए पहले मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ बहुत ही तसल्ली के साथ। अगर आप चाहें तो सोल्डरिंग करते हुए मुझे देख सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने सोल्डरिंग कर लिया है डायोड के इस पॉइंट के साथ, और ये वाला हमारा नेगेटिव यानी कि इसकी बॉडी के साथ कनेक्ट हो जाएगा। जहाँ पर हमें नेगेटिव मिलता है यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर सोल्डरिंग करने के लिए स्पेस नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर एक पॉइंट है ना, ये भी आपका ग्राउंड का ही है, तो इसके साथ कनेक्ट कर लेते हैं ब्लैक वाले को। मैं आपको एक बार फिर से मैं दिखवा देता हूँ, सॉरी चेक करवा देता हूँ। तो देखिएगा ये आपका ग्राउंड का ही है, तो यहाँ पर मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी स्पेस है सोल्डरिंग करने के लिए, तो यहीं पर हम इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। आपको जहाँ पे भी ग्राउंड का पॉइंट मिलता है वहाँ पर आप सोल्डरिंग कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ये देखिएगा ब्लैक को मैंने ग्राउंड के साथ और रेड को यहाँ पर डायोड के साथ जोड़ लिया। मैं एक बार आपको चार्ज करके दिखा देना चाहूँगा। यहाँ पर बैटरी को कनेक्ट करना पहले ज़रूरी है, तभी जाके चार्ज ये उठा पाएगा। बैटरी जैसे यहाँ पर लगी हुई थी वैसे लग जाएगी और चार्जर को हम लगाते थे यहाँ पर, और यहाँ पर आप चार्जिंग लाइट देख सकते हैं, इसका जल चुका है, शायद आपको भी दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए बंद हो गया, चालू हो गया, तो ये अब चार्ज ले रहा है। तो ये सबसे अच्छी ट्रिक है मेरे हिसाब से। तो चलिए फिर इसको हम फिक्स करते हैं यहाँ पर, बाकी कनेक्टर्स, कनेक्टर्स वगैरह फिर लगा लेंगे।
इसको प्रेस करते समय पीछे देख लीजिए क्योंकि कंपोनेंट वगैरह तो नहीं लगे। कंपोनेंट लगे हुए तो टूटने के चांसेस रह सकते हैं। असेंबली कंपोनेंट्स वगैरह, कोई कैपेसिटर हो, रजिस्टर हो, कॉइल हो, तो वो चीज़ का आपने ध्यान रखना होगा। वैसे काफ़ी टाइट है, इसमें फेविक्विक लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ पर स्पीकर और बैटरी के कनेक्टर मैंने लगा लिए हैं। अब इसको इस तरीके से फिक्स करें। यहाँ पर स्क्रू टूटे हुए हैं क्योंकि कस्टमर ने हो सकता है इसको खोलने में खींचातानी करी हो, तो कोई बात नहीं। अब हम इसको फेविक्विक से हल्का सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना, वरना अच्छी तरीके से पैक हो जाएगा। तो हल्का सा डाल के इसको मतलब जाम कर देंगे थोड़ा सा। अब मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ फाइनल। अब इसे थोड़ा सा टाइट होगा क्योंकि ये अभी नया है ना, तो थोड़ा सा टाइट होगा। तो यहाँ पर ये चार्ज ले रहा है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए, और कुछ भी अगर राय हो तो कमेंट कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड कोई और भी टॉपिक आप देखना चाहते हो तो मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, अलग-अलग तरीके से सीखा, उन्हें देख सकते हैं। Thank you so much.